हेलो, हाई बच्चो, बी एसडी ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत है, आज हम पिछली वीडियो में हमने सीखाता वर्थ का छेतरफल से समन्दित फोर्मूले, जितने भी सरकल के फोर्मूले थे वो सारे, और आज उन सुत्रों के आधार पर हम कुश कुशनों को करना चाहे करेंगे, और सोल करेंगे, धेखो हमारा पह़ला क्वूशण कैबच्चो, पहलला महारा क् happening है, 1 बत्च केती साथ सेंटीमिडर कीजिए, जिसकी तेरजास सेंटिमीडर है, हमें ग्यात क्या करना है बच्चो, एक वर्थ का छेत्र फल ग्याद करना है जिसकी तिर्जाए 7 cm है तो हमें पता है बच्चो की एक वर्थ का छेत्र फल कितना होता है पाई आर स्क्वाइर होता है बच्चो और हमें क्या दे रखिये तिर्जाए दे रखिये 7 cm तो आप जानते हों कि वर्थ का चेतरफल पाई र स्कॉयर होता है तो पाई का मान आपको पता है 22 बटे साथ लोगे र स्कॉयर तो आर को आप लिखोगे साथ गुना साथ हैं तो ये एक साथ से एक साथ कैंसिल हो गया बच्चो 22 समती 154 तो वर्थ का चेतरफल आ जाएगा हुआ बच्चो स्कॉयर में यहां वरग में यहां वराग सेंटीमेडर लिखो 10 Stm² ठीक है बच्चो इसी परकार बच्चो यमन विर्थ की तिर्जा ग्याद कीजे जिसकी परिदी 132 सेंटीमेडर है तो हमीं तिर्जा ग याद करनी है और और परिदी दे रहा है और आपको परिद्धी बराबर हो गया तू पाई यार वर्थ की परिद्धी 132 रखोगे बराबर ही सुत्तर रख दिया तू पाई यार अब हमें पहले तो क्या ग्याद करोगे आर ही तो ग्याद करनी है इसे आगी क्यूशन भी पनद सकता है कि वर्थ की तिरजा ग्याद करो और वर्थ साथ बच्चों 22 बटे साथ रखने के बाद साथ उपर चला जाएगा यानि रिसी प्रोकल हो जाएगा यानि इन्वर्स कर दो गया आप ठीक है फिर यह क्या हो जाएगा 132 से 132 साथ उपर चला गया बटे में एपन में 24 बाइस को पciones इंचल किया तो हैँा कितना ह। आपको वथर की तिर्जा एक वर्थ की तिर्जा रेडिस्ट घ्तेर में सेंटिमेटर डिंट्र्वाइब आपको… इन पर्सनों को हल कणरा है आपको उम रक देदेता हूं बच्छो निए एक वर्थ की तिर्ज़ा 1.5 सेंटीमेटर थो वर्थ की परीदी 44 मिट्र है और gonna वर्थ का चेतर jsेंटर परीदी 3 One कुछ के लार करो वर्थ की परीदी 106 सेंटीमेटर तो वर्थ का चेतर फल ओर तिर्ज्या गया थे करो इसकी मैं PDF सेंड कर दूँगा बच्चों आपको ठीक है उनसे देख कर लेना